केला और दूद दूनों ही कई विटामिन और पोशक तैद्वों से भरपूर होते हैं दूद और केला दूनों का एक साथ सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है केले का सेवन हमारे हेल्थ के लिए अत्यंत ही फायदेमंद माना जाता है वहीं अगर केले को दूद यानी के मिल्क के साथ खाया जै तो यह हमारे स्वास्त के लिए और भी अधिक लाध द्यायक साबित होता है केले के सिवन करने से कई प्रकार के सादिरिक भीमारियां दूर होती हैं गेला में कई विटामिन जैसे विटामिन A, विटामिन B, विटामिन B, 6, विटामिन C, आईरन, कैलसियम, रिबोफलेविन, लियासिन, फॉलिक एसीड, पोटेशियम और मैगनेशियम जैसे पोशक तत्र मौजुद होते हैं वहीं दूद में प्रोटेशियम, कैलसियम, और रिबोफलेविन, विटामिन A, विटामिन D, विटामिन K, विटामिन E, फॉस्फोरस, मैगनेशियम, आयोडिन का प्रमुक श्रोथ होता है इस प्रकाश स्वास की दिष्टी से केला और दूद का सेवन काफी लबदायक साबित होता है दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे इडियरो जानकारी क्लियर चैनल को सब्सक्राइब करें ये बिल्कुल फ्री है सुबा खाली पेट केला और दूद के सेवन से हमारे सरीर में उर्जा बनी रहती है लेकिन कुछ परिस्तिती में दूद और केला खाने के फायदे के साथ साथ नुकसान भी देखे जा सकते हैं तो दोस्तो आई इस वीडियो में जानते हैं सुबा खाली पेट केला और दूद खाने के फायदे और कुछ नुकसान के बारे में हैं तो सबसे पहले जानते हैं इसके फायदों के बारे में केला और दूद के फायदे सरीर कौनी रोग रखने में मददगार है केला और दूद में प्रचुर मात्रा में विटामिन C मौजूद होता है जो हमारे सरीर की रोग प्रती रोधक चमता को मजबूत करने में सहायक सिद होता है कुछ लोगों की रोग प्रती रोधक यानि की इम्नुटी चमता अत्यंती कमजूर होती है कुछ लोगों को अनिंद्रा की सिकायत हो जाती है जिस कारण उन्हें ठीक से गहरे निंद नहीं आती राद पर करवटे बदलते बीच जाता है सुबह उठने पर बैचानी मैसूस होती है ऐसे लोगों को अपने हार में रोजाना केले और दूद का सेवन फायदे मंद हो सकता ह केले और दूद में कुछ ऐसे तैद्वय पाए जाते हैं जो अनिंद्रा में बेहदी फायदे मंद होते हैं इसके सेवन से अच्छी निंदाने में मदद मिलती है केले में मौजूद बिटामिन्स और फाइबर हमारे पाचन तंत्र यानि की डाजेशन को मजबूत करता है प कि परतेटा ध divisions मात्रा में मौजुद होता है हमारे सरीर को ब्लड प्रेशर नियतित हिती में लाब धायक होता है इस्कारण प्लड प्रेशर वाले मरीजों को अपने हब की को नम प्रोव फैर नामक तत्वे मौजूद होता है जो हमारे मन को प्रशन रखने में मददगार साबित होता है जिसके चैरे पर हमेंसा मायूसी चाही रहती है डिप्रेशन के सिकार होते हैं इसे डिप्रेशन के शिकायत वाले लोगों के लिए केला और दूद का सेवन अत्यंति फायदेमंद माना जाता है। जिन लोगों को ठकाना और कमजोरी महसूस होती है उन्हें केला और दूद का सेवन करना चाहिए इसे उनके सरीर में एनरजी बनी रहती है। केली में मुझोद कुछ ऐसे तत्वे पाई जाते हैं जो डिप्रेशन को दूर करने में सहायक साबित होते हैं। अगर आप हमेशा तनाव में रहते हैं तो तनाव को दूर करने के लिए दूद और केला खाना हद तक काफी फायदेमंद होता है। या मस्तिक सम्मंदित समंस्य को दूर कर तनाव से मुक्ति प्रदान करता है। अहार में सामिल केलों और दूद दोनों पॉस्टिकता से बरपूर होते हैं। दूद और केला दोनों में कैलसियम की प्रच और मात्रा पाई जाती है। या दोनों कैलसियम का सबसे बड़ा शोत होने के कारण हट्या के इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट करें। केलों और दूद दोनों के सेवन से अन्य खादे बदात की तुलना में अधिक कफ बनता है। अस्तमा के रोग्यों को इसके सेवन से उनकी शिकायत और भी जादा बढ़ सकती है। तो ऐसे लोगों को केली और दूद क सेवन करने से परेज करना चाहिए। केलो और दूद का समूचित मातर से अधिक सेवन से पेट संबंदित सिकायत भी अधिक सेवन से कराब करकते जिए करने से सिकैत को इसकित है। जो लोग अपने वजन का नहीं करने से support करना दूस्तों ये तो रहें केलो और दूद के नुकसान के बारे में लेकिन केलो और दूद से जुड़े कुछ सवाल लोगों के मन में आते हैं जैसे कि पहला सवाल है केलो और दूद खाने का सही समय क्या है तो आपको बता दे केलो और दूद का एक साथ सेवन बहुत ही पौश् किया जाता है आप केला को दूद के साथ मिला कर बनाना मिल्क शिक बना कर भी पी सकते हैं कुछ लोग केला को चुटे चुटे टुकड़ों में काट कर फिर दूद में डाल कर भी खाते हैं तो यह तो रहें केलों और दूद के फायदे और नुकसान के बारे में साथी से निकले आपका धन्यवाद